केंद्रे गरी मंत्री अमिशा आज जार्खन दोरे पर देवगर आ रहे हैं शाह 11 बचकर 45 मेर्ट पर देवगर एरपोर्ट पहुंचेंगे आगमन के बाद वे सीधे बाबा मंदिर में पूझा अर्चना करेंगे इसके कारण तीन घंटा पहले से बाबा मंदिर में नो इंट्री होगी पूझा अर्चना के बाद दोपहर एक बज़े अमिशा जसीडी इंडस्ट्रियल एरिया में इको नैनो खादकार खाना का चला नियास करेंगे जिसके बाद दोपहर देड़ बज़े भाजपा की विज़े संकल महरेली को संबोधित करेंगे इसके बाद शाम चार बज़े रामकृष्ण मिशन विद्या पीट देवगर के शतापदी समरों में भाग लेंगे अधिक जानकारे के लिए मदन हमारे साथ जूट चुके हैं मदन बताएंगे कि आज अमिशा का देवगर में दोरा है क्या कुछ लेकर तैयारिया की गई है सुरक्षा के कितने इंतिजाम किये गए है बिल्कुल देखे ये जारखंट दोरा जो है अमिशा का इस वर्स अगर हम कहें 2023 में तो ये दूसरा होने जा रहा है इससे पहले जनवरी मेने में ही अमिशा का दोरा चायवासा में हुआ था और सबसे महत्पुर्ण ये है कि जारखंट के जो 14 लोग सवाज सीटें हैं उसमें से 2 सीटें अभी बीजेपी के जोली में नहीं है तो ऐसे में ये दोनों सीटों पर अपनी पकर मजबूत करने के लिए जनता तक पुझने के लिए आमिशा खुद दोनों सीटों के जो है मोनेटरिंग कर रहे हैं तो ऐसे में चैवासा का दोरा हुआ वहां के नेताओं को टास्क दिया गया कि कैसे अधिक से अधिक वोट जो है बीजेपी के पक्ष में लिया जाए वहीं आज दूसरा दोरा देवगर में हो रहा है जो की राजमहल सीट है लोकसा हा का उसको लेकर के ये दोरा जो है काफी महतुन बढ़ा जा रहा है आज राजमहल के कारक्ताओं के साथ खास करके संथाल परगना में जो अमिच्छा का दोरा हो रहा है इससे लोकसभा और बिधानसभा दोनों चुनाव को साथने की कोशिस होगी इसलिए बीजेपी के तमाम नेता जो हैं पहले से वहाँ पर केंप कर रहे हैं 11 बजे देवघर से देवघर पहुंचेंगे लगभग अमिच्छा और सबसे पहले बावाबेदनात मंदिर जाएंगे पुजार चना करेंगे उसके बाद फिर तीनों लोकसभा सीट दुमका देवघर गोड़ा और क्या कहते हैं राजमहल इन तीनों लोकसभा सीट को ले करके विजय संकल्प महारेली को संबोधित करेंगे जिससे कि वो चुनावी विगुल फुकेंगे उसके बाद एक खाद फैक्टरी का भी उदगाटन करना है तो इसे में हम कह सकते हैं कि यह एक महत्पुर्ण दोरा जो है अमित्षा का है जारखंट के लिए और खास करके बीजेपी के लिए शिलान्यास करेंगे नेनो यूरिया खाद कार खाना कर अमित्षा सिलान्यास करेंगे तो इससे वहाँ पर एक तरह से कहें तो रोजगार के भी साधन उपलब्ध होंगे तो यह महत्पुर्ण माना जा रहा है खास करके जो बीजेपी के सांसद वहाँ से है निशीकान दूवे वो इसको एतिहासिक बता रहे हैं और खहरे हैं कि इस चेतर में जिस तरह से डेवलप्मेंट हुए हैं ऐसे में रोजगार के साधन इस कारखाना के खुल जाने से हो जाएगा तो हम यह कह सकते हैं कि संथाल सहित पुरे जारखंड में बीजेपी अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए जो मिशन 2024 है उसकी तैयारी अभीजे सुरू कर दी है और इसी करम में अमित साह का जो है यह दूसरा दोरा है फिलहाल यह दोनों सीटों पर अपनी इस्टिती मजबूत करने के लिए लेकिन अब देखना होगा कि इसके बाद जो और 12 सीटें बज रही है उसको लेकर कि क्या कुछ बीजेपी की रन निती होती है यह आने वाला वक्त बताएगा जी बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारियों के लिए चार धामों में से एक रामेश्वर धाम सहित तिरुपति बाला जी कन्या कुमारी मदुरै मामिनाक्षी देवी और श्री मलिकरजुन जोतरलिंका जार्खन में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अमसर संपर्क करें माकामा ख्या धार्मिक रेली आत्रा केस्री नर्सिंग हों तहला तल्ला पिसका मोड राची